बच्चों नमस्ते। Sainik School का रिजल्ट आ चुका है और मैं आप लोगों को अभी दिखाऊंगा कि किस तरीके से आप अपना खुद का स्कोर कार्ड, अपना रिजल्ट देख सकते हैं। आप पता कर पाएंगे किस तरीके से कि आप क्वालिफाइड हैं कि नहीं, ये सब कुछ मैं इस वीडियो में बताऊंगा। छोटी सी वीडियो है, प्लीज एंड तक देखिएगा। सिर्फ सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई सा भी एक ब्राउजर खोल लीजिए, गूगल क्रोम हो गया, सफारी हो गया, जो भी आप यूज करते हैं, उस पर सर्च आपको करना है A I S S double E. जैसे आप ये सर्च करिएगा तो बहुत सारे लिंक्स आपके सामने ओपन हो जाएंगे। आपको कौन सा लिंक ओपन करना है, जिसमें जो यूआरएल है वो ये है कि exams dot N T A dot A C dot in. देखिए ये मेन है, ये वेबसाइट मेन है, ये गवर्नमेंट का ऑफिशियल है। इससे पहले वाली जो दूसरी वेबसाइट थी उसको आप ओपन मत करिएगा। चैनल के अंदर आपने पुराने साल के वीडियोस देखे होंगे, वो वेबसाइट अब काम नहीं करती है। सारे के सारे अपडेट्स आते हैं exams dot N T A dot A C dot in पे। तो ये जो पहला लिंक है इसको मैंने क्लिक किया। जैसे मैं क्लिक करूंगा तो देखिए कुछ इस तरीके का वेब पेज आपको दिखाई देगा। इस वेब पेज पे आप देख सकते हैं ऊपर पे लिखा हुआ है यहाँ पर A I S S E 2024 score card is live, यानी कि स्कोर कार्ड का मतलब आपका रिजल्ट, आपका रिजल्ट आ चुका है। इस रिजल्ट को आपको कैसे देखना है, यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है click here for score card, है ना। क्लिक here पे इस पे क्लिक करिएगा। जैसे क्लिक करिएगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको पीछे दिखाई देगा। आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालना है अपने बच्चे का, या अगर स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप अपना खुद का एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के स्कोर कार्ड चेक कर सकते हैं। मैं एक डेमो के लिए आपको मैं दिखा देता हूँ। एक मेरा स्टूडेंट है जिसके बहुत अच्छे रिजल्ट आए हैं, he is very intelligent student, जिसका नाम है लोकेश पटेल। uh, मैं अपने लोकेश पटेल अपने स्टूडेंट का एक बार आपको मैं डेमो दिखा देता हूँ कि किस तरीके से स्कोर कार्ड खुलेगा। मैंने वहां पर इसका एप्लीकेशन नंबर लिख दिया, uh, मैंने डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर डाल दिया अपने स्टूडेंट का, लोकेश भाई साहब का, ट्वेंटी थ्री सितंबर 2013, और फिर मैंने यहाँ पर कैप्चा यानी कि ये जो लिखा हुआ है यहाँ पर उसी को मैंने यहाँ पर टाइप किया है seven one seven four double five three, और मैं सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद देखिए मुझे रिजल्ट मिल चुका है अपने स्टूडेंट का। इसको मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको क्लियर दिख पाए। यहाँ पर आपको ये प्रिंट, अगर आप इसको सेव करना चाहते हैं पीडीएफ के फॉर्म में तो आप प्रिंट पे क्लिक करिएगा और यहाँ पर से आप सेव भी कर सकते हैं और प्रिंट भी कर सकते हैं। रिजल्ट में थोड़ा सा समझा देता हूँ, उसके बाद आप वीडियो को एंड कर सकते हैं। रिजल्ट में देखिए बेसिकली आपको चार सब्जेक्ट्स आपने दिए थे, उन चारों सब्जेक्ट्स के मार्क्स दिए हुए हैं। लैंग्वेज 50 मार्क्स का था, मैथमेटिक्स 150 मार्क्स का था, इंटेलिजेंस जो था वो 50 मार्क्स का था और जनरल नॉलेज भी 50 मार्क्स का था। तो इन सारे में ओवरऑल जो मार्क्स जुड़ा है उसका रिजल्ट आया है 262। तो 300 मार्क्स के पेपर में रिजल्ट आया है अपना 262। ये मैं लोकेश की लोकेश की बात बता रहा हूँ। आपके जो रिजल्ट होगी आपको सबसे मेन क्या देखना है वहां पर, एक तो आपको अपने नंबर देखने कितने आए हैं, दूसरा आपको अपना रैंक देखना है कितना आया है, और तीसरा आपको देखना है रिजल्ट में क्वालिफाइड लिखा है कि नहीं लिखा है। अगर क्वालिफाइड लिखा है तभी आप Sainik School के काउंसलिंग में, काउंसलिंग क्या है उसके लिए एक सेपरेट वीडियो है, वो सेपरेट वीडियो आप चैनल पे देख सकते हैं। पर काउंसलिंग तभी दे पाएंगे जब आप क्वालिफाइड हैं, तो क्वालिफिकेशन बहुत जरूरी है। तो वो यहाँ पर लिखा हुआ है रिजल्ट, रिजल्ट वाले सेक्शन पे।
नीचे आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए एडमिशन के प्रोसेस को भी बता रखा है कि किस बेसिस पे बोला गया है कि आप क्वालिफाइड हैं कि नहीं है। ये रूल मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये इन्फॉर्मेशन बुलेटिन में स्टार्टिंग में ही आ चुका था कि किस तरीके से सिलेक्शन का क्राइटेरिया क्या होगा। देखिए सिंपली इसमें बोला है कि आपको कम से कम 25 परसेंट मार्क्स चाहिए हर सेक्शन में। मतलब जैसे यहाँ पर इंग्लिश में 50 है तो 50 का 25 होता है 12.5 तो 12.5 मार्क्स से अगर कम आते हैं किसी भी एक सब्जेक्ट में, लैंग्वेज में, इंटेलिजेंस में या फिर जनरल नॉलेज में, तो भी बच्चा फेल हो जाता है, चाहे भले ही उसके ओवरऑल मार्क्स 250 क्यों ना हो। सिमिलरली मैथमेटिक्स में 150 है टोटल, तो इसका 25 परसेंट हो जाएगा, फोर से डिवाइड आप कर लीजिएगा एक बार, तो आ, मैं करके बता देता हूँ, 150 divided by four, 150 divided by four, 37.5, तो 37.5 मिनिमम मार्क्स था मैथ्स में लाने के लिए। पहला क्राइटेरिया था कि हर सब्जेक्ट में 25 परसेंट से ज्यादा मार्क्स आने चाहिए। उसके बाद क्या देखा जाता है, उसके बाद देखा जाता है कि जो टोटल मार्क्स आए हैं आपके, जैसे यहाँ लोकेश के टोटल मार्क्स 262 हैं, वैसे जितने भी आपके टोटल मार्क्स आए हैं वो 40 परसेंट होने चाहिए कम से कम टोटल। 40 परसेंट का मतलब क्या है, 300 का 40 परसेंट, थ्री हंड्रेड का 40 परसेंट क्या हो जाएगा, 300 का 40 परसेंट हो जाएगा 300 hundred into zero point four into zero point four, तो दैट will be 120। तो ओवरऑल 120 मार्क्स से ज्यादा होना चाहिए एक कंडीशन, साथ ही साथ में हर सब्जेक्ट में 25 परसेंट होने चाहिए। तो उसके बेसिस पे यहाँ पर बताया गया है कि आप क्वालिफाइड हैं कि नहीं है। तो हो सकता है कि आपके मार्क्स 150 हो जो कि 120 से ज्यादा है, लेकिन हो सकता है सब्जेक्ट वाइज आपके कम हो, इस वजह से आप क्वालिफाइड नहीं है। अब जो क्वालिफाइड हो चुके हैं उनके लिए काउंसलिंग का प्रोसेस है। दोनों के लिए Sainik School एसएस मतलब जो पुराने Sainik School हैं और एनएसएस मतलब जो न्यू Sainik School खुले हैं। न्यू Sainik School क्या है और पुराने Sainik School क्या है, इसके डिटेल में अलग वीडियो पे मैं बात कर चुका हूं, करूंगा मतलब अभी जो वीडियोस हैं चैनल पे उसको आप देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा न्यू Sainik School क्या है, Sainik School क्या है। पर उससे पहले मैं इस वीडियो को एंड करने से पहले मैं छोटी सी बात बता दे रहा हूँ कि यहाँ पर जो डिक्लेरेशन के बारे में लिखा है इसमें छोटी मोटी बातें जिस पे ध्यान देना है, उसमें से सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान है ये वेबसाइट। देखिए ये आपका वेबसाइट यहाँ पर दिया हुआ है, रिजल्ट आप निकालेंगे जब ना तब उसमें आपको ये मिल जाएगा लिंक, जिस लिंक पे जाके आपको काउंसलिंग करना है। ठीक है, अभी जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तो काउंसलिंग स्टार्ट नहीं हुआ है, जैसे ही स्टार्ट होगा तो वीडियो भी चैनल के अंदर आ जाएगी, तो चैनल आप सब्सक्राइब करके रख लीजिए। और वहां पर काउंसलिंग का वन बाय वन प्रोसेस, सारे राउंड्स के बारे में बताऊंगा मैं, राउंड क्या होता है, काउंसलिंग कैसे होती है, अगर आपको नहीं आइडिया है तो एक एक चीज बेसिक स्टार्टिंग से लेकर एंड तक मैं आपको वीडियो पे बता दूंगा। चैनल इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और साथ ही साथ में अगर कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो उसके लिए आ, हमारे कमेंट सेक्शन पे आप कमेंट कर दीजिए कि आपको क्या डाउट है, मैं कॉन्स्टेंटली रिप्लाई करता हूं सारे कमेंट्स का। दूसरा आप एक और काम कर सकते हैं कि हमारा WhatsApp और टेलीग्राम का ग्रुप है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, उसको ज्वाइन कर लीजिए। वहां से WhatsApp के ग्रुप से आपको मेरा कॉन्टैक्ट मिल जाएगा, तो आप मुझे डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं WhatsApp के थ्रू या फिर मेरे को कॉल कर सकते हैं। मैं अगर फोन ना उठा पाऊं तो आप मुझे WhatsApp कर दीजिएगा। एंड मेरा गारंटी है कि अगर आपके बच्चे का क्वालिफिकेशन हुआ है, काउंसलिंग कराने की जिम्मेदारी मेरी है।
कैसे भी करके मैं आपको हेल्प आउट करूंगा और अगर सिलेक्शन हुआ है तो एडमिशन के प्रोसेस में मैं सारी हेल्प करूंगा। क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगते हैं एडमिशन के लिए, ये सारे वीडियोस भी चैनल के अंदर आपको मिल जाएंगे। तो I hope आप लोगों को अभी कोई डाउट नहीं बचा होगा। आ, मजा आया मुझे भी ये वीडियो बनाने में। I hope आपको सब समझ आ गया है। चलिए मिलते हैं, टाटा बाय बाय, जय हिंद।